दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज के इस वीडियो में बेरोजगार युवा के मन की बात और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात की तुलना करके आपको मैं ये बताना चाहूँगा कि प्रधानमंत्री की जो नीतियाँ हैं, उनके मन में जो बातें आती हैं, वो किस तरीके से अपने देश में बेरोजगार नवयुवकों के फ़ायदे की जो बातें हैं, उन सब चीज़ों से कितनी भिन्न है। मतलब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी देश की सभी समस्याओं के बारे में तो बात कर रहे हैं, लेकिन वो बेरोजगारों को कहीं ना कहीं भूल गए हैं, एकदम से भूल गए हैं। हालाँकि पिछले वीडियो में हमने दोस्तों आपको बताया था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 2017 के चुनाव के पहले उन्होंने किस तरीके से बेरोजगार युवकों की बातें उठाई थी, उनको रिझाया था। लेकिन चुनाव जीतने के बाद आज तीन चार साल बाद आज क्या हश्र है युवाओं का, आप देख सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अपने मन की बात में युवाओं को जगह तक नहीं दे रहे हैं। और दोस्तों एक खास बात मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो से मेरा उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ मोदी सरकार को जगाना है और बेरोजगार युवकों की बात को मोदी सरकार तक पहुंचाना है, ना कि इस वीडियो का ये उद्देश्य है कि मोदी सरकार की कमियां गिनाना और उनको असफल साबित करना। मेरा उद्देश्य ये बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि दोस्तों ना तो मैं मोदी सरकार के विरोध में हूँ, ना तो मैं उनका विरोधी हूँ और ना ही दोस्तों मैं कांग्रेस का समर्थक हूँ। मुझे किसी पार्टी से कोई लेना देना नहीं है साहब, मैं तो एक अपेक्षित नौकरी के लिए योग्य बेरोजगार युवा हूँ। मैं ये भी नहीं कहता कि देश के सभी युवकों को सरकारी नौकरियाँ दी जाएँ। मेरा कहना बस इतना है, भर्तियाँ कराई जाएँ, परीक्षाएं कराई जाएं और उचित संभावित समय में उसके रिजल्ट घोषित किए जाएं और नियुक्ति पत्र बच्चों को प्रदान किया जाए। मेरी बस इतनी सी इच्छा है। और मैं समझता हूं दोस्तों, वो युवा, वो बेरोजगार युवा और वो ऐसे भी युवा जो रोजगार पा चुके हैं, अपने इन बेरोजगार युवाओं की लड़ाई में हाथ बटाने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लोगों तक ये बात पहुंचाएं। इतना ज़्यादा शेयर करें कि बात प्रधानमंत्री मोदी और मोदी सरकार तक पहुंच सके। हाँ तो दोस्तों, अब हम आपको बताना चाहेंगे कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने बीते रविवार यानी कि 30 अगस्त को जो मन की बात की थी दोस्तों, उस मन की बात में मोदी जी ने बहुत सारी चीज़ों के विषय में बातें की। उन्होंने ओणम त्यौहार के बारे में बातें की, उन्होंने जीडीपी के बारे में भी बताया और उन्होंने ये भी बताया कि हमारे देश के जो किसान लोग हैं, इन्होंने जीडीपी को इस पेंडेमिक टाइम में भी जीडीपी को प्लस किया है, यानी कि किसानों की तरफ से जीडीपी माइनस में कोई भागीदारी नहीं है, उन्होंने अपनी जगह बना करके रखी है। खिलौनों के बारे में बातें की और ये भी बताया कि ग्लोबल टॉय इंडस्ट्री में सात लाख करोड़ रुपए का बिजनेस होता है, लेकिन भारत का हिस्सा उसमें बहुत कम है। लेकिन दोस्तों मैं ये बताना चाहता हूँ कि वो छात्र जो कि एसएससी, बैंक और रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, तीन साल, चार साल, पाँच साल से परीक्षाओं की लगातार तैयारी कर रहे हैं, कोचिंग की फीस भर रहे हैं और घर से बाहर रह के इतना कष्ट उठा रहे हैं, उन लोगों के लिए ये टॉय इंडस्ट्री और गेम इंडस्ट्री, इन सब चीज़ों से क्या तात्पर्य है, क्या फ़ायदा है उन छात्रों को इन सब चीज़ों से, क्या अब वो ये सब बिजनेस कर सकते हैं। और दोस्तों उन्होंने गेम्स के बारे में भी बातें की और उन्होंने लोगों को चेताया कि आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत हिस्सा लेकर के जो कोई भी गेम वगैरह बनाएगा वो भारत के लिए सराहनीय काम करेगा। मोबाइल ऐप के इनोवेशन के बारे में भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बातें की और दोस्तों एक बड़ी बात उन्होंने कुत्तों के भी बारे में बातें की। लेकिन दोस्तों इन सब बातों को सुन करके इस दिल में जो दुख उठा है, जो दर्द उठा है, वो दोस्तों मैं समझता हूँ कि हर नवयुवक, हर बेरोजगार युवा के मन में उठा होगा कि मोदी जी ने इतनी सारी बातें की, उन्होंने कुत्तों तक के बारे में बातें की दोस्तों, लेकिन उन्होंने बेरोजगार नवयुवक के बारे में बात नहीं की। इस बात का मुझे बहुत दुख रहेगा और मैं दोस्तों आशा करता हूं कि अगर ये वीडियो उन तक पहुंचेगा, उनकी सरकार तक पहुंचेगा, तो अगली बार Mann ki baat में मैं ये अपेक्षा करता हूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बेरोजगार युवाओं के बारे में बात जरूर करेंगे। और एक खास बात दोस्तों, पिछली बार का जो Mann ki baat 30 अगस्त को जो मोदी जी ने किया था, वहां पर दोस्तों मोदी जी ने 3 से 4 बार मोदी जी ने इंटरनेट पर सर्च करने की बातें की, ट्रेंडिंग चर्चा में चल रही चीज़ों के बारे में बातें की। तो मैं आशा करता हूँ, तो मैं ये समझता हूँ दोस्तों कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सोशल मीडिया से जुड़े हुए व्यक्ति हैं और सोशल मीडिया की दुनिया में वो दोस्तों अपनी एक अलग पहचान रखते हैं और वो एक्टिव रहते हैं। इन सब चीज़ों से मैं अपेक्षा करता हूं कि हमारा जो ये हैशटैग बेरोजगार ट्रेंड है दोस्तों, आप लोग उस पर ट्वीट करिए और जिस तरीके से हमने पिछले वीडियो में बताया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, उसी तरीके से आपको अपने नाम के आगे हैशटैग बेरोजगार लिख करके, अपने नाम के आगे बेरोजगार लिख करके आपको सेव कर देना है प्रोफाइल और उसके बाद उसकी स्क्रीनशॉट लेकर के हैशटैग बेरोजगार पर ट्विटर पर जा कर के आपको वो फ़ोटो ट्वीट कर देना है। इसी तरीके से दोस्तों आप सबको करना है, इतना सा ज़्यादा ट्वीट हो जाए कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक ये बात पहुंचे और अगली बार वो Mann ki baat में बेरोजगार युवाओं के लिए कोई ना कोई बात करें, हम इस चीज़ की आशा करेंगे। और दोस्तों आप लोग जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।